टू फादर्स, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो समझो आपने जर्नी के लिए एक स्टेप तो ले लिया है। To all my female friends, अगर आपको जानना है कि आप पार्टनर से इस जर्नी में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो तो प्लीज ये वीडियो जरूर देखना, ये वीडियो आपके लिए है। आज ये वीडियो डेडिकेटेड है उन सभी मेल फ्रेंड को जो अपनी पार्टनर को pregnancy and postpartum support करने के लिए रेडी है और सपोर्ट करते हैं, चाहे वो मेंटली हो या फिजिकली हो। So without further ado let's dive into the video. Okay जी, शुरू करते हैं इमोशनल सपोर्ट से। ये मदरहुड की जर्नी जो है ना, ये अपने आप एक इमोशनल जर्नी है। इस जर्नी में आप दोनों ही एक बोट में हो, पर मेंटली एंड फिजिकली सब कुछ आपकी वाइफ को या फीमेल पार्टनर को बेयर करना पड़ता है। यहाँ पे आप फिजिकली तो चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते, पर अगर मेंटली इमोशनली आप उनको सपोर्ट कर पाओ तो ये बहुत बड़ी बात होगी उनके लिए। pregnancy हो या पोस्टपार्टम हो, आपकी जो फीमेल पार्टनर है उनको मूड स्विंग्स हो सकते हैं, हार्मोनल चेंजेस होते हैं बॉडी में, उनके इफेक्ट दिखते हैं, बहुत सारी बातें शेयर करनी होती है, फिजिकल चेंजेस होते हैं, मेंटली बहुत कुछ झेल रही होती है। तो इस टाइम पे आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके पार्टनर को मेंटल पीस मिले इस ड्यूरेशन में। जब आपके पार्टनर खुश रहेंगे तभी एक हेल्दी बेबी आएगा इस दुनिया में। इस टाइम पे आपको पीसफुली सुनना है, उनकी सारी बातें आप आराम से सुनो, समझो उस बात को और उनको बताओ कि आप उनके साथ हो, आप मेंटली एंड फिजिकली उनके साथ हो, ये उनको यकीन दिलाओ कि आप उनके साथ ही हो। I know आपको भी एंजाइटी होती है, आप भी बहुत कुछ झेल रहे होते हो मेंटली, पर इस टाइम पे फिजिकली तो वही जा रहे हैं ना, फिजिकल पेन तो उनको हो रहा है। तो ये बात ऑब्वियस है कि वो ज्यादा चिड़चिड़ी होंगी, वो ज्यादा गुस्सा आएगा उनको, या वो बहुत ज्यादा खुश होंगी तो आपके साथ शेयर करना चाहेंगी खुशी। तो इस बात पे आप उनको जज नहीं करना है, आपको उनकी हर फीलिंग को आप वैलिडेट कर सकते हो। छोटी छोटी बातों को लेके चिड़चिड़े नहीं होना है, उनकी बदलती चॉइसेस एंड हैबिट्स को लेके जज नहीं करना है, अपनी वाइफ की pregnancy और दूसरों की pregnancy कंपेयर नहीं करना है। अगर वो रोना भी चाहे किसी बात पे तो आपके सामने वो आराम से दिल खोल के रो सके, इस टाइप का आप रिलेशन रखना है अपनी वाइफ के साथ। और आप भी जो फील कर रहे होते हो ना, आप भी आपकी भी जो फीलिंग्स है वो भी आप उनके साथ शेयर कर सकते हो। जैसे आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, आपको कितनी खुशी हो रही है, आपकी फैमिली बढ़ रही है, ये सारी बातें आप उनके साथ शेयर करके अपना बॉन्डिंग और स्ट्रांग बना सकते हो और आपकी वाइफ को इमोशनली सपोर्ट कर सकते हो। हमारी बॉडी में चेंजेस आते हैं तो एक फीमेल को अपने आप पे डाउट होने लगता है, उतना कॉन्फिडेंस नहीं रहता, तो आप इस टाइम पे उनको मोटिवेट कर सकते हो, इनकरेज कर सकते हो। दूसरा पॉइंट है educate yourself. So my friend, it's time to hit the books. Pregnancy, child birth and parenting का नॉलेज होना बहुत जरूरी है। इस नॉलेज के बिना आप कुछ भी नहीं सपोर्ट कर पाओगे। आपको ये जानना जरूरी है कि pregnancy में एक फीमेल के बॉडी में क्या क्या चेंजेस आ सकते हैं, सिम्टम क्या हो सकते हैं pregnancy में और रिस्क कहाँ पे हो सकता है, ये सारी बातें आपको जाननी जरूरी होती है। pregnancy हैबिट्स क्या क्या होती है वो जानना जरूरी होता है। हेल्दी फूड्स pregnancy में क्या होते हैं वो भी जानना जरूरी होता है। फीमेल को ही जानना जरूरी नहीं होता ये सारी बातें, ये आप मेल फ्रेंड को भी जानना जरूरी होता है ताकि ये ट्रांजिशन फेज स्मूथली निकले। आपको न्यू बॉर्न केयर के बारे में जाननी है, न्यू मदर की केयर कैसे करते हैं उसके बारे में जाननी है। बहुत सारी बातें हैं जो आपको जाननी होती है क्योंकि फीमेल केयर नेचुरली आ जाता है, केयर कैसी करनी है, क्या करनी है, नॉलेज की जरूरत उनको भी होती है। मैंने पिछले वीडियो में बात भी कही है कि एक मदर की केयर के लिए क्या क्या चाहिए, pregnancy में क्या क्या करना चाहिए, तो आप भी उसको चेकआउट कर सकते हो। मेल फ्रेंड का नॉलेज आएगा वो इसी टाइप की यूट्यूब वीडियो से, ब्लॉग से, या तो आप जान सकते हो बुक से। अगर आपको इन सारी चीजों का नॉलेज हो तो आपको एक इन्फॉर्म्ड एंड सपोर्टिव पार्टनर बनाएगी। साथ ही साथ आप किसी भी सिचुएशन में कोई भी आपके पार्टनर को या बेबी को कोई भी सिम्टम दिखेगा तो आप उसमें पैनिक नहीं रहोगे, आप इजीली टैकल कर पाओगे। अनदर पॉइंट है क्रिएट सपोर्टिव एनवायरनमेंट। अगर आप फैमिली के साथ रह रहे हो, आप जॉइंट फैमिली में रह रहे हो, तो आप इंश्योर करो कि आपके पार्टनर कंफर्टेबल है वहां पे। pregnancy में या चाइल्ड बर्थ के टाइम पे उनका कंफर्टेबल होना बहुत जरूरी है। फिजिकली वो कुछ बहुत सारा नहीं कर पाती, आप उनका सपोर्ट सिस्टम बनो। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी फैमिली मेंबर उनका सपोर्ट कर रही है या आप खुद उनके सपोर्ट कर रहे हो। अगर आप दोनों वर्किंग हो तो घर पे हाउस होल्ड के लिए एक्सटर्नल हेल्प ले सकते हो। अगर आप नहीं चाहते एक्सटर्नल हेल्प लेना तो आप आप खुद हेल्प करो घर पे काम करने के लिए। अभी भी बहुत सारे मेल फ्रेंड्स को लगता है कि वो घर के काम के लिए नहीं बने हैं, घर का काम वो नहीं कर सकते, उनको आता ही नहीं, बच्चा देखने का काम सिर्फ फीमेल का है, घर देखने का काम सिर्फ फीमेल का है, ये मेंटालिटी अभी भी है। Let me tell you my friend, आप दोनों इस वेंचर के फिफ्टी फिफ्टी के पार्टनर हो। हर जिम्मेदारी आप दोनों की होती है, हर रेस्पॉन्सिबिलिटी आप दोनों साथ में निभाओगे, चाहे वो बच्चे की हो, चाहे वो घर की हो, चाहे आप दोनों वर्किंग हो या आप अकेले काम कर रहे हो, फिर भी आपकी जिम्मेदारी ये है कि आप अपनी वाइफ को फुल सपोर्ट कर रहे हो, हाउस हाउस होल्ड में हो या parenting के ड्यूरेशन हो। अगर आप अकेले काम कर रहे हो तो भी आप ये एक्सक्यूज नहीं देना कि आप तो काम करके आए हो और घर पे आप काम नहीं कर सकते। वैसे भी अगर हस्बैंड थोड़ा भी कुछ हेल्प करते हैं ना घर पे, तो हम फीमेल को लगता है कि बहुत कुछ कर लिया, मेरे हस्बैंड तो बहुत सपोर्टिव है। तो यही मेंटालिटी फीमेल फ्रेंड को भी चेंज करनी है कि आप दोनों बराबर के हिस्सेदार हो हर चीज में, तो ये कोई बड़ी बात नहीं आपके हस्बैंड आपका हेल्प कर रहे हैं, ये उनकी भी जिम्मेदारी है कि वो घर का काम कर सकते हैं। अब बात करते हैं डॉक्टर अपॉइंटमेंट में आप कैसे हेल्प कर सकते हो अपनी पार्टनर को। pregnancy में या चाइल्ड बर्थ के टाइम पे, उसके बाद पोस्टपार्टम में हम बहुत बार डॉक्टर के पास जाते हैं, पर नॉर्मली तो बहुत सारे हस्बैंड जाते हैं जो अपने फैमिली मेंबर को भेज देते हैं अपनी वाइफ के साथ या पार्टनर के साथ हॉस्पिटल में डॉक्टर के अपॉइंटमेंट के लिए। अगर इमरजेंसी सिचुएशन नहीं हो तो आप उनके साथ हॉस्पिटल अपॉइंटमेंट में जा सकते हो डॉक्टर के पास मिलने। एक तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी कि pregnancy के ड्यूरेशन सिम्टम्स के बारे में, आप अपने पार्टनर की हेल्थ कैसी है उसके बारे में। आफ्टर डिलीवरी आप जान सकते हो बच्चों के ग्रोथ कैसे होते हैं, कैसे उनकी केयर करनी है इसके बारे में भी आप जान सकते हो। वैक्सीनेशन के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, ये सब बातें आप जान सकते हो। आप इंश्योर करो हर बार आप जब डॉक्टर विजिट करना हो तो आप उनके साथ ही जाओ, उनका सपोर्ट सिस्टम बनके। बात करते हैं अपने पार्टनर को कैसे आप इंकरेज कर सकती हो सेल्फ केयर के लिए एंड आप कैसे एक्टिवली इन्वॉल्व हो सकती हो बेबी केयर में या pregnancy के ड्यूरेशन में। नॉर्मली तो फीमेल अपना ख्याल खुद रख सकती है, पर जो pregnancy का ड्यूरेशन होता है, मदरहुड की जो जर्नी है, इस टाइम पे क्या होता है, हमारा सारा फोकस हम अपने बच्चे पे लगा देते हैं। ऐसा लगता है हम अपने आप को तो भूल ही गए हो। इस टाइम पे आपकी जिम्मेदारी है अपनी पार्टनर को ये याद दिलाने की कि अपने आप को प्रायोरिटाइज करें। आप इंश्योर करो वो हेल्दी खाना खा रही है, प्रॉपरली रेस्ट ले रही है, मेडिसिन एंड सप्लीमेंट्स होती है वो टाइम टू टाइम ले रही है। इससे आपकी पार्टनर को लगेगा कि वो आप उनके केयरिंग हस्बैंड या केयरिंग पार्टनर बन पाए हो। चाइल्ड बर्थ के बाद it's time to take over the baby duty guys. Feeding के बाद आप बच्चे को बर्प कराओ, आप उसको सूदिंग करा सकते हो, उसको सुला सकते हो, बच्चे को नहाना, बच्चे की मसाज करना, इन सभी कामों में आप उनकी हेल्प कर सकते हो। से भी बेबी आने के बाद हर दो दो घंटे में बेबी को फीड कराना होता है, तो न्यू मदर को बहुत रेस्ट करने का टाइम नहीं मिलता, पर जब भी मिलता है आप इंश्योर करो वो डिस्टर्ब ना हो। यही मौका है जब आप बेबी के साथ बॉन्डिंग बना पाओगे। बहुत सारे लोग अपने मदर से बहुत कंफर्टेबल होते हैं पर अपने फादर से उतने कंफर्टेबल नहीं होते। हम अपने फादर को हर चीज शेयर नहीं कर सकते पर मम्मी को कुछ भी बता देते हैं। इसलिए होता है कि चाइल्ड बर्थ के तुरंत बाद हमारी माँ ही हमारे पास होती है, वही हमारा सब कुछ का ख्याल रखती है, तो तभी हम इतने कंफर्टेबल होते हैं, बॉन्डिंग बना पाते हैं अपनी मदर से। तब क्या होता था, फादर्स उतने इन्वॉल्व नहीं होते थे चाइल्ड केयर के लिए। अभी भी बहुत सारे फादर्स नहीं होते। तो अगर आप चाहते हो कि आपका बच्चा बड़ा हो के आपके साथ अच्छा बॉन्ड बनाए, आपके साथ हर चीज शेयर करे, आपकी और आपके बच्चे की दोस्ती अच्छी बनी रहे, तो यही टाइम है कि आप उनके साथ बॉन्डिंग बनाओ। और ये तो हो गई आपकी एक्टिवली इन्वॉल्व होने की बातें। अब बात करते हैं टीम वर्क की। pregnancy में आप दोनों, मैंने अभी तक जो बोला, आप दोनों ही एक ही बोट में हो, मेंटली आप भी हो, फिजिकली आपके पार्टनर जा रहे हैं। अपनी पेरेंटहुड को प्लान एंड प्रिपेयर साथ में करो। बच्चा आने से पहले आप उनकी नर्सरी सेट करने से लेके बेबी की सारी शॉपिंग ये आप साथ में कर सकते हो। parenting डिसीजंस होते हैं, बच्चा आप कैसे बड़ा करना चाहते हो उसके डिसीजन आप साथ में लो। कई बार फादर सारे डिसीजन ले लेते हैं या कई बार मदर्स बच्चे की सारी डिसीजन लेती है, फादर को उस उन डिसीजन में आने नहीं देती क्योंकि उन आपको क्या ही पता है बच्चे के बारे में, ये बोल के उनको बच्चे रिलेटेड डिसीजन लेने नहीं देती। तो ये गलत बात है। दोनों का ही बनता है कि साथ में टीम वर्क करके बच्चे की हर डिसीजन लो।
यही कुछ चीजें हैं जो आप दोनों साथ मिलके कर सकते हो और ये जो ट्रांजिशन फेज है इसको स्मूथली आगे ले जा सकते हो। अगर इस टाइम पे आप टीम वर्क करोगे, एक दूसरे का सपोर्ट सिस्टम बनोगे, तो ये बॉन्डिंग जिंदगी भर चलती है। मैंने सुना है कितने सारे कपल के रिलेशन इस ड्यूरेशन में खराब हुए हैं। pregnancy के टाइम और पोस्टपार्टम के टाइम क्या होता है, फीमेल की एक्सपेक्टेशन भी बहुत ज्यादा होती है और मेल फ्रेंड की एक्सपेक्टेशन भी अपने वाइफ से बहुत ज्यादा होती है। तो सबसे पहले तो फीमेल फ्रेंड को बताना चाहती हूँ कि बहुत सारा एक्सपेक्टेशन मत रखो। आपके पार्टनर आपको हेल्प कर रहे हैं, वो चाह रहे हैं आपका हेल्प करने, तो उनको करने दो। उनको अपफ्रंट होके बोलो कि आप ये ये चीजों में मेरी मदद कर सकती हो, ये ये चीजें मैं खुद कर सकती हूँ। साथ ही मेरे मेल फ्रेंड्स ऊपर से उनको चिड़चिड़े नहीं हो सकते उनके साथ। ये नहीं बोल सकते कि इतना तो सबने किया है, सब फीमेल करती है, ये नहीं बोल सकते आप। ये फॉर ग्रांटेड लेने की बात होती है। आप ये एक्सपेक्टेशन मत रखना कि वो हर सिचुएशन में खुश रहे, वो हैप्पी रहे ताकि आपका बच्चा हैप्पी हो। वो उनको भी पेन हो रहा है, वो भी इंटरनली बहुत कुछ झेल रही है, तो उनको उनको रोना हो तो कुछ देर रोने दो, पर इंटेंशनली आप उनको मत रुलाओ। मेंटल पीस के लिए अकेले भी रहना चाहे तो कुछ टाइम के लिए उनको अकेला छोड़ दो। अगेन फादर्स, आपका रोल इरिप्लेसेबल है इस टाइम पे। इमोशनल सपोर्ट से लेके एक्टिव इन्वॉल्वमेंट तक आप उस धागे की तरह हो जो आपकी फैमिली को बांध के रखेगी और और ब्यूटीफुल बनाएगी। I hope मैं जो बोलना चाह रही हूँ, जो मैं कन्वे करना चाह रही हूँ, मैंने किया हो। मेरी बातें कुछ सेंस बना रही हो, जो मैं बोलना चाह रही हूँ आपको समझ में आई हो। मेरा इंटेंशन यही है कि हर मदर को इस pregnancy and postpartum special feel हो, उनको उनकी फैमिली का पूरा सपोर्ट मिले। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please give me thumbs up, share with fellow dad to be, subscribe for more such videos. Have a very happy parenting. नमस्ते, बाय बाय।